नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ Saroj Singh. देखिए, बिहार में भूमिहारों की राजनीतिक ताकत के बारे में एक बात कही जाती है कि भूमिहार खेल बना भी सकते हैं और खेल बिगाड़ भी सकते हैं। ये एक राजनीतिक ताकत बिहार में भूमिहारों की है, जहां जहां पर वो प्रभावित करते हैं लोकसभा सीटों को। तो बिहार का jahanabad सीट इसी कड़ी में एक आगे की कहानी है, जहां पर भूमिहार वोटरों पर सबकी नजर है कि भूमिहार करेंगे तो क्या करेंगे। कहा जाता है कि भूमिहारों की ये सीट थी, लेकिन चंदेश्वर चंद्रवंशी लगातार उस सीट पर राज कर रहे हैं। पिछले दफा कहा गया था कि टिकट नहीं दिया जाएगा, लेकिन नीतीश कुमार ने दोबारा उनको टिकट दे दिया। तो अब हो क्या रहा है जहानाबाद में? तो जहानाबाद से जो खबरें आ रही है वो यही है कि nitish kumar ka opration bhumihar फेल हो चुका है। देखिए, एरिस्टो फर्मा के जो जुड़े हुए लोग हैं, भोला शर्मा, उनको मैनेज किया गया था कि आप जाइए क्षेत्र में, लोगों को समझाइए कि जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवारों को वो वोट करें और नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनवाएं। लेकिन लगता है कि बहुत ज़्यादा असर इलाके में नहीं हो रहा है, काफ़ी विरोध है। अगर सोशल मीडिया आप खोल के देखेंगे तो उस पर जो रिएक्शन है वो यही बताता है कि भोला शर्मा को लोगों ने इनकार कर दिया। वैसे उनका दायरा भी सीमित है वहां पर, जो प्रभाव वाला इलाका है। इसके बाद नीतीश कुमार ने jagdish sharma को कॉल किया, तो जो हमारे सोर्स है वो ये बताते हैं कि कल एक मुलाकात हुई jagdish sharma की नीतीश कुमार के साथ, लेकिन jagdish sharma ने साफ-साफ इनकार कर दिया कि वो जहानाबाद अपना कुर्ता फड़वाने के लिए नहीं जा सकते हैं, कि इतना गुस्सा है भूमिहारों में, अगर हम जाएंगे वहां तो मेरा कुर्ता सही सलामत वहां पर नहीं रहेगा मुख्यमंत्री जी, इसलिए हमको तो आप माफी कर दीजिए। तो इस इनकार के बाद नीतीश कुमार को झटका लगा है और एक झटका दे दिया राहुल शर्मा ने। उन्होंने कहा कि मैं चुनाव के बाद ही अब जहानाबाद जाऊंगा, मैं दिल्ली जा रहा हूं। तो ये सब चीजें जो हुई है पिछले 48 घंटे में, ये जनता दल यूनाइटेड और नीतीश कुमार को परेशान और हैरान कर रही है कि जो उनके प्रत्याशी हैं चंदेश्वर चंद्रवंशी अब कैसे जीत के दिल्ली जाएंगे। देखिए, जो इलाका है घोसी, जहानाबाद, अरवल, कुर्था, मुकदमपुर, अतरी, अगर अतरी को आप छोड़ दें तो चारों विधानसभा क्षेत्र में भूमिहारों में इतनी ताकत है कि वहां के चुनाव को वो प्रभावित करते हैं। देखिए, पौने तीन लाख बताए जाते हैं भूमिहार वोटर, इसके अलावा 3 लाख यादव भी हैं।
और 19 का जो चुनाव हुआ उसमें बहुत ही कम मार्जिन से जीते हैं चंद्रवंशी जी और सुरेंद्र यादव को वहां हार का सामना करना पड़ा बहुत ही कम मार्जिन से। तो इसका मतलब क्या है, अगर थोड़ा सा भी 19-20 हो गया तो फिर कैसे तीर वहां चल पाएगा जहानाबाद में। तो जहानाबाद में जो तीर चलाना है उसके लिए भूमिहारों की ताकत चाहिए और वो ताकत तभी मिलेगी जब ऑपरेशन सफल होता नीतीश कुमार का। लेकिन भोला शर्मा के फेल हो जाने के बाद, jagdish sharma के इनकार कर देने के बाद, राहुल शर्मा के इनकार कर देने के बाद मामला अब काफ़ी वहां पेचीदा हो गया है। देखिए, भूमिहार के दो प्रत्याशी, बसपा से अरुण कुमार पूर्व सांसद और आशुतोष, दो वहां ऑलरेडी खड़े हैं। कहा यह जा रहा है कि भूमिहारों का जो वोट प्रतिशत है उसमें ज़्यादा अरुण कुमार और आशुतोष को मिल सकता है, लेकिन अरुण कुमार को वोट मिलने की ज़्यादा संभावना है क्योंकि भूमिहारों में भी उनकी पकड़ है। और जो भूमिहार नाराज हैं जनता दल यूनाइटेड से, जो नहीं चाहते हैं कि चंद्रवंशी जी जीत के दिल्ली जाएं, उनका वोट अरुण कुमार को मिल सकता है। ये फायदा अरुण कुमार को मिलता हुआ जहानाबाद में दिख रहा है। देखिए, एक तारीख को वोटिंग है, समय है अभी, लेकिन भूमिहारों की जो गोलबंदी है, देखिए जब से चुनाव आया है तब से चंद्रवंशी जी का विरोध शुरू है। वहां पे कहा जा रहा है कि पाँच साल से इन्होंने कुछ किया ही नहीं, ना जनता को दर्शन हुआ है ना काम हुआ है, तो हम कैसे वोट कर दें। चंद्रवंशी समाज से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कैंडिडेट से दिक्कत है। लेकिन कैंडिडेट तो बदला नहीं गया, तो अब होगा क्या? उसका फायदा अरुण कुमार को भी मिल रहा है और आशुतोष को भी मिल रहा है। तो भूमिहारों की जो गोलबंदी अब हो रही है वो गोलबंदी यही है कि चंद्रवंशी जी को दिल्ली नहीं जाने देना है। और जो डेवलपमेंट हुआ है दो, जिसकी चर्चा हम कर चुके, भोला शर्मा और jagdish sharma की, उसके बाद इलाके में ये चर्चा है कि अब जो है चंद्रवंशी जी का दिल्ली जाना और भी मुश्किल हो गया है, क्योंकि जो बात jagdish sharma ने कही कि हम कुर्ता फड़वाने के लिए नहीं जाएंगे जहानाबाद, हमको माफ़ कर दिया जाए, तो ये एक लाइन बताती है कि भूमिहारों में कितना गुस्सा है जहानाबाद में। और इस गुस्से का जो प्रतिफल निकलना है एक तारीख को जब ईवीएम में लोग बटन दाबेंगे, साफ-साफ इस पे दिखने का भी असर है। समय है, गोलबंदी हो सकती है, लेकिन जो आसार है, जो लक्षण है, जहानाबाद से जो खबरें हैं, वो यही है कि चंद्रवंशी जी की राह वहाँ काफ़ी मुश्किल दिख रही है और इसका फायदा सुरेंद्र यादव को मिल सकता है। देखिए, सुरेंद्र यादव से भूमिहारों की जो वहाँ पर अदावत है ये जग जाहिर है, और जो थोड़ा बहुत जो चंद्रवंशी जी के पक्ष में चीज़ें जा रही है वो सुरेंद्र यादव का डर है। डर कहिए कि डर से ज़्यादा अच्छा आप कह सकते हैं कि एक जो लड़ाई होती है भूमिहार और यादवों के बीच, उसका फायदा चंद्रवंशी जी को मिल सकता था, लेकिन अरुण कुमार के मैदान में आ जाने के बाद और आशुतोष के मैदान में आ जाने के बाद वो सारा वोट इधर शिफ्ट होने की संभावना है और जो फायदा चंद्रवंशी जी को मिल सकता था उस फायदे से वो महरूम रह सकते हैं।
तो किसी भी हालत में ऐसा लगता नहीं कि भूमिहारों का वोट जनता दल यूनाइटेड और तीर छाप की तरफ वहां जाएगा। कोशिश हो रही है, नीतीश कुमार खुद पहल कर रहे हैं, दो पहल कर चुके, दोनों में कोई फायदा नहीं हुआ। आगे देखिए वो क्या-क्या अपना तीर चलाते हैं जहानाबाद के लिए, लेकिन परिस्थितियां बहुत अनुकूल नहीं है। एक अग्निपथ है चंदेश्वर चंद्रवंशी के लिए, उस अग्निपथ से गुजरना पड़ रहा है उनको। जनता का विरोध तो अपनी जगह पर है ही है। और सुरेंद्र यादव इस बार जो पुरानी गलतियां हैं उसको भूल चुके हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इस बार भूमिहारों का भी समर्थन उनको मिले। भूमिहार के गांव में भी जा रहे हैं, उनसे अपील कर रहे हैं कि पुरानी बातों को भूलिए और हमको दिल्ली भेजिए, हम हर समाज को, हर बिरादरी को साथ लेके चलेंगे। और भूमिहारों से तो खास अपील वो कर ही रहे हैं। तो देखिए जहानाबाद में होता क्या है। लेकिन नीतीश कुमार के ऑपरेशन भूमिहार के फेल हो जाने के बाद जहानाबाद का जो राजनीतिक पारा है और भी गर्म हो चुका है और लोग कह रहे हैं क्या होगा, क्या तीर चलेगा या तीर भटक जाएगा। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।